नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रदर्शकों, मित्रों, साथियों, जब हृदय का प्याला खाली हो ना तो व्यक्ति अशांत रहता है। हमारा हृदय शांति चाहता है और ऐसी शांति, ऐसा आनंद जो हमेशा बना रहे। टेम्पोररी शांति और टेम्पोररी आनंद की बात मैं नहीं कर रहा हूं, चीर शांति, वो परमानंद की बात मैं कर रहा हूं। ये ख्वाहिश हमारे हृदय की है। हम जीवन पर्यंत उस आनंद का अनुभव कर सकें, परमानंद का अनुभव कर सकें, उस परम शांति का अनुभव कर सकें, यह है जीवन का असली उद्देश्य। और ये कैसे होगा? जब तक उस स्रोत को हम जान नहीं लेंगे। हृदय का पहला तभी भरता है जब गुरु महाराज जी के ज्ञान का भजन करते हैं, सुमरण करते हैं, सत्संग करते हैं। मार्ग गुरुगम्य है साथियों, और गुरु महाराज जी की शरणागति, ज्ञान का अनुभव और सत्संग का सानिध्य जीव को रहता है तो वो हृदय का प्याला भरता है। इस पर काम करना चाहिए। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं 24 अगस्त 2023 के राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। शुद्ध श्रावण शुक्ल पक्ष की अष्टमी, विक्रम संवत 2080, भाद्रपद मास की 8 परविश, शक संवत 1945 भाद्रपद 20, तद अनुसार गुरुवार 24 अगस्त 2023। सूर्यकालीन तिथि अष्टमी है। तिथि का जो समाप्ति काल है 25 अगस्त सुबह तीन बजकर दस मिनट पर है। सूर्यकालीन योग इंद्र योग है। योग का समाप्ति काल शाम आठ बजकर सैंतीस मिनट, अगला योग वैधृति होगा। सूर्यकालीन करण वृष्टिकरण है। करण का समाप्ति काल दोपहर तीन बजकर छब्बीस मिनट, अगला करण बव होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र विशाखा नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी बृहस्पति देव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है सुबह नौ बजकर चार मिनट, अगला नक्षत्र अनुराधा होगा और नक्षत्र स्वामी शनिदेव होगा। यानी बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में चंद्रदेव का संचरण है और चंद्रदेव वृश्चिक राशि में है। आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातःकालीन लगन सिंह लगन है। सिंह राशि में सूर्यदेव और बुध देव है। वृश्चिक राशि में चंद्रदेव, कन्या राशि में मंगलदेव, मेष राशि में बृहस्पति देव और राहुदेव, कर्क राशि में शुक्रदेव, कुंभ राशि में शनिदेव, तुला राशि में केतुदेव। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 24 अगस्त 2023 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट रहेगा। अवधि बावन मिनट है और ये बावन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने का सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। आज का लाभ का चौकड़िया दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट से लेकर दोपहर दो बजे तक, अमृत का चौकड़िया दोपहर दो बजे से लेकर दोपहर तीन बजकर अड़तीस मिनट तक, शुभ का चौकड़िया शाम पांच बजकर पंद्रह मिनट से लेकर शाम छह बजकर बावन मिनट तक रहेगा।
आज का जो राहु काल है वो दोपहर डेढ़ बजे से लेकर तीन बजे तक। राहु काल के शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। ये सलाह मेरी है और मर्जी आपकी है। यात्रा दक्षिण दिशा की ठीक रहेगी। आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत जीरा चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों और साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। यात्रा के अति आधुनिक साधन इस समय मौजूद है, इसलिए किसी भी दिशा में यात्रा करें, कोई बंधन और किस तरह का रुकाव मेरी ओर से नहीं है। हाँ, आज के दिन जब आप यात्रा के लिए घर से बाहर निकलें तो पहले सात कदम दक्षिण दिशा की ओर जाए। इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, यात्रा में कष्ट कम आएगा। न मनाए। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों और साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, 24 अगस्त आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 24 अगस्त आपका जन्मदिन या शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। अगर आपका जन्मदिन इस उपाय को आप स्वयं खुद करें। मित्रों साथियों, हर गुरुवार को प्रातःकाल नित्य कर्म जो स्नान और सर्वप्रथम भगवान श्री हरि विष्णु का श्रद्धापूर्वक पंचोपचार पूजन करें। धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में केसर अर्पित करें। मित्रों साथ एक छोटी सी बात और कहना चाहता हूं कि जब आप सुबह प्रातःकाल नहाने जाए तो नहाने से पूर्व एक चुटकी हल्दी भगवान बृहस्पति देव का ध्यान करते ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श बृहस्पते नमः या गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप करते पूरे हल्दी को जल में मिला दीजिए। उस जल से स्नान करेंगे तो और अच्छा रहेगा। स्नान के बाद, पूजा पाठ के बाद अपने भाल पर केसर का तिलक करना अति उत्तम रहेगा। और केसर का तिलक पूरे साल भर अपने भाल पर रोज करें। भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में रोज शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए। और ये उपाय हर गुरुवार को आप करिएगा, आपका जीवन खुशियों से।
गुरुवार के दिन श्रद्धानुसार पका हुआ पपीता छीलकर गाय को खिलाना भी आपके लिए लाभकारी रहेगा। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों और मित्रों साथियों, बात करते हैं अब आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है ये आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, बुजुर्गों के लिए भी, बच्चों के लिए। और सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए चंद्रदेव अष्टम भाव में संचरण कर रहे हैं और अष्टम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे। सितारों की चाल प्रतिकूल है। आज अपने विचारों पर थोड़ा सा संयम और धैर्य रखना पड़ेगा। अग्रेशन से बचना होगा, क्रोध से बचना होगा। जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले, चाहे परिवार हो, चाहे समाज, चाहे सरकारी मामला। आपकी कार्यशैली की वजह से, आपकी भाषा शैली की वजह से अनावश्यक विरोध और विरोध बैर का सामना आपको करना पड़े। कानूनी समस्या आपको आ सकती है। कारोबार में माम कारोबार के मामले में निराशा हाथ लगेगी। विवादित सौदों से अपने आप को दूर रखें। आज कोई अनचाही घटना घट सकती, लेन देन के कार्य में हानि हो सकती और परिवार में कलह की प्रबल संभावना है। समझौतावादी नीति अपनाएं, चाहे आप युवा हैं चाहे विद्यार्थी हैं। नक्षत्र गणना कलह का संकेत दे रही है, झंझटों का संकेत दे रही है, परेशानी का संकेत दे रही है। परेशानी नहीं आए, क्लेश नहीं हो, थोड़ा सा सावधानी से काम करें, संयम से काम करें, क्रोध से बचें और अपनों को साथ लेके चले तो अच्छा रहेगा। क्या करें, बहुत जरूरी आज धैर्य का परिचय देना। क्या ना करें, आज नई वस्तु की खरीदारी ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। ओम नारायणाय सुरसिंहाय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं वृषभ राशि, सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण करें। ग्रह गोचर अनुकूल है। आप बेरोजगार हैं, आपको रोजगार मिला, आप नौकरी में हैं, आपको उन्नति के अवसर अच्छे मिलेंगे। कामकाज, कारोबार, नौकरी को लेकर संतुलन अच्छा रहेगा। मेहनत और परिश्रम का पूरा नाम मिलेगा। कार्यक्षेत्र में उन्नति का अवसर मिलेंगे। उच्च अधिकारी का सहयोग मिलेगा। जीवन साथी का सुख और सहयोग प्राप्त होगा और मित्रों के साथ आमोद और प्रमोद में समय व्यतीत होगा। आज दाम्पत्य जीवन की संपूर्ण परेशानी का निवारण नजर आ रहा है। वैवाहिक जीवन की परेशानी से मुक्ति मिलेगी। जीवन साथी के साथ रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी। वैवाहिक जीवन सुखद बना रहेगा। पारिवारिक अनुकूलता और एकता बढ़ेगी। व्यवसाय में लाभ होगा। नौकरी में उन्नति के साथ साथ आज अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा। आपकी सूझबूझ, आपकी मेहनत, आपका परिश्रम साझेदारी से अनुकूल लाभ दिलाएंगे और कैरियर और एजुकेशन में भी सफलता मिलेगी। क्या करें, बहुत जरूरी है आज पूंजी निवेश सोच समझ कर करें, लापरवाही नहीं करें। क्या ना करें, हो सके तो बिना सोचे समझे किसी की व्यावसायिक मध्यस्थता ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ अंक नीला, भाग्य आपके साठ परसेंट लाभ का संकेत वृषभ राशि वालों। ओम गोपालाय उत्तर ध्वजाय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं मिथुन राशि, छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। सितारों की चाल अनुकूल है, मनोबल मजबूत होगा, कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर प्राप्त होंगे। समय शुभ है, साहस और उत्साह बढ़ेगा। कैरियर और नौकरी में आ रही अनावश्यक बाधाओं, परेशानी का निवारण होगा। कारोबार में उन्नति होगी, पूंजी निवेश का लाभ मिलेगा। कला के क्षेत्र में विशेष प्रोत्साहन मिलेगा। कैरियर और एजुकेशन का परिणाम आज बहुत अच्छा रहेगा। प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए यात्राओं का संकेत भी नजर आए और सफलता अवश्य मिलेगी। उच्च शिक्षा प्राप्त करते विद्यार्थियों को मेहनत के अनुरूप सफलता मिलेगी। क्या करें? पारिवारिक संबंधों में अनुकूलता लेकर आए। क्या ना करें? अपनी जिम्मेदारी के प्रति लापरवाही नहीं हो। शुभ अंक आठ, शुभ रंग क्रीम। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। मिथुन राशि वालों, ओम क्लीं कृष्णाय नमः इस मंत्र की एक माला जाप करना आज आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि पे आऊं उससे पहले आज का उपाय। यदि बहुत से लोग कहते हैं साहब हम मेहनत करते हैं, संघर्ष करते हैं, परिश्रम करते हैं, लेकिन कामकाज में अनावश्यक विलंब बहुत होता है। हमारी मेहनत, हमारे परिश्रम का सही समय पर सही फल प्राप्त नहीं होता। क्या करें भाई? गुरुवार के दिन भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करते हुए सर्वप्रथम प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में नहा धोकर हरि विष्णु के सामने, नारायण के सामने शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करते भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में तुलसी मंजरी अर्पित करें एक सौ आठ बार। ध्यान रखिएगा, तुलसी मंजरी नारायण के चरणों में चढ़ती है, लक्ष्मी के नहीं। तत्पश्चात श्रद्धानुसार गुड़, चने की दाल, साबुत हल्दी, पीले वस्त्र किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को दक्षिणा के साथ दान दे दीजिएगा। सारी परेशानियां, सारे कष्टों से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं कर्क राशि। पंचम भाव में चंद्रदेव और पंचम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। गोचर इस बात का संकेत है कि धीरे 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 मना धीरे सब कुछ होई, माली सींचे केवड़ा ऋतु आए। थोड़ा सा धैर्य और संयम का प्रयोग, हर काम समय पर बनेगा और आज आपको समय का इंतजार करना होगा। जिस तरह के घर योगायोग है, नक्षत्र गण इस बात का संकेत है कि कार्यों में विलंब है, कामकाज, कारोबार, नौकरी में अनावश्यक परेशानी, उठापटक और कलह का संकेत भी है। खान पान की प्रति नियमित नहीं रहे तो स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है, लेकिन मेहनत और परिश्रम का पूर्ण लाभ मिलेगा। रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे, कारोबार में धन प्राप्ति का अच्छे मौके हैं और परिवार आपका सहयोग करेगा। आप युवा हैं, आप विद्यार्थी हैं, अपनी हिम्मत, अपनी मेहनत, अपने परिश्रम के बल पर कार्य में सफलता हासिल करेंगे। धन संबंधी समस्याओं का समाधान मिलेगा, साथियों का भरपूर सहयोग मिलेगा और कैरियर में भी, एजुकेशन में भी अच्छे अवसर मिलेंगे। क्या करें? प्रयास करें, मेहनत करें, सोच सकारात्मक रखें। क्या ना करें, अपनों की इच्छा का अनादर ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपकी साठ परसेंट लाभ का संकेत है। कर्क राशि। ओम हिरण्यगर्भाय अव्यक्त रूपेण नमः इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं सिंह राशि। चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। ग्रह की प्रतिकूलता से आज कलह की संभावना नजर आ रही है। पारिवारिक माहौल थोड़ा सा गर्माहट भरा रहेगा। पारिवारिक सदस्यों के साथ वाद विवाद, तर्क वितर्क की वजह से कलह होने की प्रबल संभावना, इससे आपको बचना चाहिए। कारोबार में परेशानियों का संकेत नजर आ रहा है, विघ्न है, बाधाएं हैं, अपनों का सहयोग नहीं मिलेगा, धन हानि है, चोट का भय है। आज कोई भी काम गुप्त रूप से नहीं करिएगा, हानि की संभावना है, मान हानि की संभावना है। सितारों की चाल प्रतिकूल है, आपको अपने आज हानि पहुंचाएंगे। शुभ कार्यों में अड़चन आएगी, यात्रा में कष्ट है, तो आज थोड़ा सा सावधानी से काम करिएगा। चाहे आप युवा हैं चाहे विद्यार्थी हैं, सबको आज सावधानी बरतनी पड़ेगी। क्या करें, नियमित रहें कामकाज के प्रति, खान पान के प्रति, अपने विचारों के प्रति, अपनी बातों के प्रति। क्या ना करें, बहुत जरूरी है। स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। शुभ रंग सात, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके तीस परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। ओम क्लीम ब्रह्मणे जगत धाराय नमः। सूर्य उदय से पूर्व इस मंत्र का तीन माला जाप करेगा, सारा दिन खुशियों से बीतेगा। नमन और बात करते हैं कन्या राशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण करें, ग्रह गोचर अनुकूल है। आर्थिक लाभ की इच्छा पूरी होगी, आयात और निर्यात संबंधी कार्य में उन्नति होगी, स्वास्थ्य और पुरुषार्थ बढ़ेगा, कार्य क्षेत्र में लोग आपका सम्मान करें, शुभ कार्य संपन्न होंगे, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। आप युवा हैं, आप विद्यार्थी हैं, चाहे कैरियर हो, चाहे एजुकेशन, चाहे कामकाज हो, चाहे नौकरी हो, शानदार उपलब्धि का दिन है। हर कार्य आपका पूर्ण होगा, मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में अच्छे परिणाम मिलेंगे और नौकरी में प्रमोशन की प्रबल संभावना है। क्या करें, नए लोगों से मित्रता करना उत्तम रहेगा। क्या ना करें, किसी को भी उधार धन न दे। शुभ रंग पांच, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पचासी परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि वालों। ओम नमो प्रिय पीताम्बराय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं तुला राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण करें। ग्रह गोचर इस बात का संकेत है कि पारिवारिक समन्वय अच्छा रहेगा, परिवार का साथ मिलेगा, पारिवारिक सदस्य और कुटुंब आपके साथ खड़े रहने से समय और परिस्थितियों में सुधार होगा। कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर, सामाजिक परेशानी से मुक्ति, व्यवसाय में लाभ होगा, कारोबारी नए संबंध बनेंगे और धन की प्राप्ति होगी। लेकिन संतान पक्ष पर आपको ध्यान देना होगा। आप युवा हैं, आज नई मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब के अच्छे अवसर मिलेंगे और विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में पूर्ण सफलता मिलेगी। क्या करें, सामाजिक कार्य को थोड़ा सा महत्व देना बहुत जरूरी। क्या ना करें, पारिवारिक मतभेद ना पनपने दें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके साठ परसेंट लाभ का संकेत है तुला राशि। ओम तत्व निरंजनाय तारक रामाय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं वृश्चिक राशि। लगन भाव में चंद्रदेव, लगन भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण करें, ग्रह गोचर अनुकूल है। आर्थिक लाभ की इच्छा पूरी होगी, कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर मिलेंगे, सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, नए जॉब संबंधी मसले हल होंगे, मार्केट में आपकी साख बढ़ेगी और धन प्राप्ति के अच्छे मौके मिलेंगे। सास और पुरुषार्थ बढ़ेगा, शुभ कार्य संपन्न होंगे, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, कार्यक्षेत्र में लोग आपका मान और सम्मान करेंगे। युवाओं के लिए, विद्यार्थियों के लिए कैरियर और एजुकेशन के साथ समय अनुकूल और सफलता का संकेत है। शिक्षा में मनोनुकूल उपलब्धियों की प्राप्ति होगी। परीक्षा परिणाम परिश्रम के अनुकूल रहेंगे। प्रतियोगी परीक्षाएं सफल होगी। कामकाज कारोबार में उत्तम लाभ के साथ साथ आर्थिक पक्ष भी सुदृढ़ होगा। क्या करें? नए लोगों के साथ कारोबारी मित्र अप, मित्रता अपनों से पूछ कर करें। यानी किसी नए आदमी के साथ व्यापार करना चाहते हैं तो पारिवारिक रजामंदी बहुत जरूरी। क्या ना करें? मित्रता में दगा ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है। वृश्चिक राशि वालों, ओम नारायणाय सुर सिंहाय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं धनुराशि, बारहवें भाव में चंद्रदेव, बारहवें भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बृहस्पति नक्षत्र में संचरण करें। ग्रह गोचर परेशानी, कष्ट, उठापटक और प्रतिकूलता का संकेत। कारोबार में सावधानी बचे, व्यवसाय विस्तार से बचे, नए कारोबार में पूंजी निवेश नहीं करें क्योंकि कारोबार की स्थिति परेशानी से युक्त नजर आ रही है। धनहानि है, चोट है। यदि नैतिकता का दामन पकड़ के नहीं रखा तो कानूनी समस्या का संकेत नजर आ रहा है और भाई बंधुओं के लिए भी है। बहुत जरूरी युवा और विद्यार्थियों को आज सावधानी बरतनी, अनावश्यक खर्च से बचे, ऋण आदि की लेन देन से बचे। विद्यार्थियों और युवाओं को आज अपने क्रोध पर काबू पाना पड़ेगा, अपनों के साथ सामंजस्य बिठाना होगा। कार्य क्षेत्र में कर्मचारियों को अपने साथ लेकर चलना पड़ेगा और यात्रा में कष्ट है, लापरवाही नहीं करें। क्या करें? परिवार की सुने, परिवार के साथ रहें, पारिवारिक आवश्यकताओं पर ध्यान दें और खान पान में भी थोड़ा सा सावधानी बरतें। क्या ना करें? अपनों के साथ दगा ना करें। शुभ रंग तीन, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके चालीस परसेंट लाभ का संकेत है। धनुराशि वालों, ओम श्री देवी की कृष्णाय ऊर्ध्व सुताय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। अब बात करते हैं मकर राशि, लेकिन आज का उपाय। बहुत से लोगों ने कहा साहब कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार में हमें अपनी मेहनत और अपने परिश्रम का फल नहीं मिलता है। हमेशा हमेशा हम जो हमने मेहनत की उसका दस परसेंट ही हमें मिलता है। मेहनत और परिश्रम का फल पूरा मिले उसके लिए क्या करें? ये उपाय गुरुवार को करना है और गुरुवार को सूर्य उदय से ठीक बारह मिनट के पहले करना है। सवा किलो चने की दाल और एक पका हुआ पपीता किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में जो बहुत बहुत ही गरीब है, जिन्हें भोजन के भी समय, ऐसी किसी महिला को दान। ये चालीस गुरुवार करने के बाद आप बताइएगा कैसा रहेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव और ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। ग्रहों की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। वर्चस्व में बढ़ोतरी होगी, प्रशासनिक क्षमता बढ़ेगी और राजनीतिक क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेगा। अभिसिद्धि की प्राप्ति के लिए समय उत्तम रहेगा। भाई बंधुओं के सहयोग से आंतरिक समस्या का समाधान होगा, कारोबार में उन्नति के अवसर मिलेंगे, कारोबारी यात्राएं लाभदायक रहेगी और समाज में आपका वर्चस्व बढ़ेगा। कैरियर और शिक्षा के दृष्टिकोण से शुभ और सफलता से भरा दिन रहेगा। आज दिन आपके लिए शुभ रहेगा।
एजुकेशन में एकाग्रता बढ़ेगी, पढ़ाई में पूरा मन लगेगा, मनोनुकूल परीक्षा परिणाम होगा, नौकरी और व्यवसाय में उत्तम अवसर मिलेंगे। क्या करें? कला और स्वास्थ्य के क्षेत्र में कार्य करें, अच्छा रहेगा। क्या ना करें? गुप्त रूप से कोई कार्य और सौदा ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग ग्रे। भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ कर मकर राशि वालों। ओम श्री वत्सलाय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि। दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण करें, ग्रह गोचर शुभ और अनुकूल है। कार्य स्तर पर बचत बढ़ेगा, कामकाज कारोबार नौकरी को लेकर विस्तार के अच्छे मौके मिलेंगे, नौकरी में बढ़ोतरी होगी, जॉब संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी, कुटुंब परिवार का सुख और सहयोग बढ़ेगा, स्वास्थ्य और पुरुषार्थ में वृद्धि होगी, कारोबारी यात्रा उत्तम रहेगी और कारोबार के क्षेत्र में प्रोत्साहन मिलेगा, मनोचित कार्य पूर्ण होंगे। जो लोग बैंकिंग में है, अकाउंटेंसी में है, मार्केटिंग में है, उन्हें आगे बढ़ने का पूर्ण अवसर मिलेगा। नक्षत्र गणना इस बात का भी संकेत है कि सरकार से आपको लाभ मिलेगा। क्या करें? नए कार्य में पूंजी निवेश पारिवारिक रजामंदी से करें। क्या ना करें? पारिवारिक जिम्मेदारी के प्रति लापरवाही ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके सत्तर परसेंट लाभ का संकेत कुंभ राशि वालों। ओम श्री उपेंद्राय अच्युताय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। बात करते हैं मीन राशि की। नवम भाव में चंद्रदेव, नवम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। कामकाज, कारोबार, नौकरी, समाज, परिवार में जो अनावश्यक परेशानियां है, जो द्वंद्व है, जो घुटन है, जो बाधा है, घुटन, परेशानियां, बाधा और परेशानियों में से छुटकारा मिलेगा, अपनों का सहयोग मिलेगा, आय की स्थिति मजबूत होगी, संत सानिध्य का अवसर मिलेगा, धार्मिक रुझान अच्छा रहेगा और धार्मिक यात्राओं का योग भी है। लेकिन लेन देन के कार्य में सावधानी बरतें, जिम्मेदारियों के प्रति लापरवाही नहीं करें। ताते पाव पसारे जाते लंबे, खर्चा उतना ही करें जितना आपका सामर्थ्य है और स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। आप युवा हैं, मनाभिलाषों की पूर्ति का दिन है, मेहनत और परिश्रम का फल मिलेगा, आगे बढ़ने का मौका भी मिलेगा। क्या करें? ईमानदारी से कार्य में जुड़े रहे। क्या ना करें? अपनों के प्रति लापरवाही नहीं बरते, अपना का कोई भी कार्य उसे समझदारी से करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है मीन राशि वालों। ओम क्लीम उदघर्ताय उदधारणाय नमः, इस मंत्र का सूर्य उदय से पहले तीन माला जाप करना आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा और सारा दिन खुशियों से मिलेगा, बीतेगा। नमो नारायण। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर आंकलन मेरा। मित्रों साथियों, न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, सेकंड ओपिनियन का आधार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा, मानो न मानो आपकी मर्जी। नमो नारायण। हाँ, आंकलन मेरा था, मेरे से कोई भूल हो गई दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।